शुरू में तो मैं आपसे छमा चाता हूँ और यहां की स्तिती क्या है आपने खुद आखों से देखा है इसी लिए थोड़ी देर होगे थोड़ी ने एक आदा रिंटा देर हुआ इसी लिए मुझे वक्त पे आपके सामने हाजर होने का समय नहीं है तो इसलिए फिर एक बार मैं आपसे माफी मांग के अपने शब्दों को आगे बढ़ाओंगा आजादे के पचातर साल के इत्यास में भारती राश्टरी कॉंग्रिस ने लगातार इस देश की डिमाकरसी को मजबूत किया और समिदान के रक्षा की आज जब डिमाकरसी खत्रे में है समिदान पर हमला बोला जा रहा है और हर इंस्टूशन को तोड़ा जा रहा है तो कॉंग्रेस पार्टी ने राश्टी स्थर पर और्गनाइजेशनल एलेक्शन्स करवा कर देश की डिमाकरसी को मजबूत करने का एक्जामपल पेस किया है कॉंग्रेस प्रेसिडेंट के चुनाओं के सफल आयोजन के लिए मैं पार्टी के सभी डेलिगेट्स, सीनियर लीडर्स, वर्कर्स और जो कोई भी इस कारेक्रन से जुड़े हैं उन सब को मैं धन्यवाद करता हूँ आप सबने डेमाकरसिक प्रोसेस में हिस्सा लेकर कॉंग्रेस को मजबूत किया है मेरे साथी स्री शशी तरूर को भी शुबकामना देता हूँ क्योंकि ये चुनाओ में हम एक प्रतिनिदी के रूप में हम और ओ खड़े थे लेकिन चुनाओ बहुत अच्छा चला और ओ भी मुझे आकर मिले एक दूसरे से हम मिलकर अपना जो आगे पार्टी को बढ़ाने का भी जो कुछ कॉपरेशन मैंने भी पूछा और उन्होंने भी खसते होगे ये तो एक डेमोकरी प्रुसेस है हमको मिलके काम करना है ये कहा तो इसलिए मुझे बड़ी खुशी होती है उनको भी मैं धन्यवाद देता हूँ सभी कॉंग्रेस कार्य करता हूँ की ओर से मैं स्रीमति सोन्या गांधी का आभार वेक्त करता हूँ सोन्या जी ने पर्सनल सेक्रिफाइस कर तेवीश वर्ष तक कॉंग्रेस पार्टी के अपनी खून पसिने से सीचा है सोन्या जी की लीडोशिप में ना केवल हमने दो बार केंदर में सरकार बनाई बलकि अनेगों राज्यों में कांग्रेस को रिवाय किया और राज्यों में भी सरकार उन्होंने बनाई उनका कारिकार इत्यास में याद रखा जाएगा जो इतने लंबे समय तक पुरा कारिकर के पार्टी को एक शक्ती दी आज देश में सबसे बड़ी समश्या कमरतोड महंगाई एनी इंफलेशन बैंकर बेरुजगारी अनिम्प्लोमेंट अमीर गरीब के बीच की खाई बढ़ते जा रही है और सरकार के दोरा देश में देश में फैलाई जाने वाली नफरत देश की इन समश्याओं के खिलाब जनांदोलन तयार करने के लिए पूर कॉंग्रे सद्देक्ष स्री राभूल गांदी कन्या कुमारी से कश्मीर तक 3570 किलोमेटर की आत्रा पर निकले हैं आज पूरा देश उनके संगर से जुड़ रहा है मैं कॉंग्रे जनों और देश के लोकों से अपील करता हूँ कि देश के हित में भारत जोड़ यात्रा में शामील होकर स्री राभूल गांदी के कंदे से कंदे मिला कर चलींगे उन्होंने मुझे एक गंटा पहले मुझसे उन्होंने कहा कि आपको अभिनंदन आप कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने हैं और मैं एक कॉंग्रेस के सिफाई के नाते काम करते रहोंगा और आगे बढ़ेंगे सब मिलके ऐसा उन्होंने मुझसे कहा इसलिए मुझे बड़ी खुशी होती है कि वो आद्रियात्रा में रहते हुए वो अपना थोड़ा सा समय मेरे लिए उन्होंने पोन पे बिदाया इसलिए मैं उनका भी दन्यवाद करता हूँ आज हम सब को मिलकर कारेकरता के तौर पर काम करना है यहां न कोई बड़ा है ना छोटा सब भराबर है हमें देश के समिदान पर हो रहे हमले और देश की डेमोकरसी को खतम करने की कॉंस्परेसिम मिलकर लड़ना है हमें फैसिस्ट ताक्तों से लड़ना है जो कमुनेलिजम का चोला ओड़ कर डेमोकरटिक इंस्टूशन पर अटाक कर रहे हैं हम संगटन को भी मजबूत करेंगे और इन चुनोतियों से भी लड़ेंगे दिल्ली की सत्ता पर बेटे हुए हुकमरान सरकार बाते तो बहुत करते हैं पर काम कुछ नहीं होता और असलियत मैं उनके चरित्र को चार सद्दों में अगर मैं मताऊं कि ये है खोकला चना बाजे घना तो ये उनका काम है तो दोस्तों हमारा मानना है कि देश एक तानाशाही की सनक की भेट नहीं चड़ाया जा सकता हमें इकटे होकर इन विनाशकारी ताकतों को हराना है पार्टी के सबीद दोस्तों को समसत से सडक तक लड़ना होगा भूत स्तर पर संगटन के हर साती को जोर से संगर्ष करना होगा मुझे विश्वास है कि जैसे आपने मुझे पर बरोसा जताया है और गरीब परिवार में जन में एक सामान्य व्यक्ति को एक सामान्य कारिकरता को कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनाया है मैं आपके बरोसे पर खरा उतरने की पूरी-पूरी कोशिश करूंगा जाए हिंद, जाए कॉंग्रेस Thank you Sir, there will be there will be another there will be another opportunity खडगे साब has I am very fortunate that I am in charge of the same state that खडगे साब comes from So he has asked me to request to all of you, उन्होंने मुझे आप से सादर हाथ जोड़कर अनुरोद करने को कहा है के 26 तारिख को वो अपना कारेभार समालेंगे और उस दिन एक व्यापक पत्रकार वारता कर, बहुत सारे सवालों का जबाब लेंगे आज हम सब ने उन्हें अनुरोद किया कि आज आप अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं आप आज जरूर पत्रकार मित्रों को से मिलिए अपनी ठिपनी करिए एक व्यापक पत्रकार वारता जिसमें आपके सब सवालों का जवाब वो लेंगे उन्होंने मुझे अनुरोद किया है आपसे अनुरोद करने को कि आप थोड़ा सा धेरियर रखें और 26 को आपके सब सवाल लेंगे बहुत बहुत धन्यवाद झाल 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 झाल